बच्चों यहाँ पर मैं आपको कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल पर बेस्ड कुछ मैं आपको REASONING QUESTIONS करवाने जा रहा हूँ, आप ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 1, बच्चों हमारा पहला क्वेश्चन है कि एल्कलीज क्या होते हैं। What are alkalis, what are alkalis. हम एल्कलीज किसे कहते हैं, है ना। आप एल्कली कह दें सिंगुलर फॉर्म है, या एल्कलीज कह दें प्लूरल है। तो चलिए हम सिंगुलर फॉर्म में लिखते हैं व्हाट इज एल्कली या व्हाट आर एल्कलीज। एल्कलीज क्या होते हैं बच्चों? वाटर सॉल्युबल बेसिस, वो बेस जो पानी में घुल जाते हैं। अगर कोई बेस है, बेस क्या होते हैं? NaOH, sodium hydroxide, potassium hydroxide, मैंने आपको बताया है। अगर वो पानी में घुल जाए तो हम उसे एल्कलीज बोलते हैं। तो अगर कोई पूछे आपसे व्हाट आर एल्कलीज, तो आपका आंसर होगा water soluble, water soluble bases are called alkalis. अगर बच्चों बेस हैं जो पानी में सॉल्युबल है तो हम उन्हें एल्कलीज बोलेंगे। फॉर एग्जाम्पल NaOH, है ना, आपने पढ़ा होगा, इसको हम कहते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड, है ना। बेस तो है, देखिए बेस तो है, लेकिन इस बेस को हम एल्कली कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये ऐसा बेस है जो पानी में सॉल्युबल होता है। दूसरा एग्जाम्पल KOH, ये पहला एग्जाम्पल है, दूसरा बहुत सारे एग्जाम्पल है। इसका नाम है पोटेशियम, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। तो कोई अगर बच्चों आपसे पूछे कि भाई तिवारी सर एल्कलीज क्या होते हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि वो बेसिस जो पानी में सॉल्युबल होते हैं हम उन्हें क्या बोलते हैं बच्चों? वो बेसिस जो पानी में सॉल्युबल होते हैं हम उन्हें एल्कलीज कहते हैं। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसको पॉज करिएगा, इसको नोट करिएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है बच्चों, why metal oxides are basic in nature, है ना। हमारा जो अगला क्वेश्चन है, बने रहिएगा, इसको नोट करिएगा, पॉज करिएगा, नोट करिएगा। हमारा जो अगला क्वेश्चन है बच्चों वो ये क्वेश्चन है कि why metal oxides, why, why metal oxides are basic in nature, है ना। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है बच्चों और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पेपर में भी आया है। Basic in nature, give example, give examples.
भाई क्या कारण है कि जो मेटल के जो ऑक्साइड्स होते हैं उनका नेचर बेसिक होता है, है ना, वो बेसिक नेचर के होते हैं, क्या कारण है? चलिए मैं पहले आंसर लिखने की बजाय मैं पहले आपको इसका एग्जाम्पल बता दूँ, ठीक, बहुत ध्यान से देखिएगा। For example sodium oxide, NaO, ये मेटल का ऑक्साइड है, इसका नाम हो जाएगा बच्चों सोडियम ऑक्साइड, है ना, मेटल ऑक्साइड है, ये मेटल का ऑक्साइड है। अगर हम इस सोडियम ऑक्साइड की पानी से रिएक्शन करवा दें, H2O से रिएक्शन करवा दें, इसका नाम है वाटर, तो ये बनाएगा NaOH। ये क्या बनाएगा? ये बनाएगा NaOH। क्या बोलते हैं हम इसको? सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्या बोलेंगे बच्चों? We will call it as sodium hydroxide. ठीक, चलो अब हम इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज लिख लें। इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होती है? सॉलिड होता है, पानी लिक्विड होता है, लिक्विड। कोई भी चीज जो पानी में सॉल्युबल होती है उसे एक्वस कहते हैं। तो ये इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज हो गई। ठीक, चलिए बैलेंस करते हैं। हाइड्रोजन दो है, यहाँ दो लगा लेते हैं, सोडियम दो हो गया, यहाँ दो लगा लिया, ठीक है, पूरी इक्वेशन आपकी बैलेंस हो गई, दो ही है, ठीक है, यहाँ दो ही है, क्लियर। तो सोडियम ऑक्साइड है, वाटर है और सोडियम हाइड्रोक्साइड है, तो हमारी इक्वेशन बैलेंस हो गई। ठीक है, चलिए to NO, N A two O, sodium oxide का फार्मूला सही कर लीजिएगा। सोडियम ऑक्साइड का बच्चों जो फार्मूला होता है वो होता है एन ए टू ओ, क्योंकि दो सोडियम, दो सोडियम, ये दो ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन, दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, ये पूरी बैलेंस हो गई। तो बच्चों ये जो सोडियम ऑक्साइड है ये कौन सा ऑक्साइड है? ये मेटल ऑक्साइड है, क्योंकि सोडियम मेटल होता है। ये जो ऑक्साइड है ये मेटल का ऑक्साइड है। मेरा प्रश्न ये था कि तिवारी सर ये जो मेटल के ऑक्साइड्स होते हैं इनका नेचर बेसिक क्यों होता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या होता है? बेसिक नेचर होता है, इसका बेसिक नेचर होता है NaOH का। तो हमारा आंसर ये होगा बच्चों कि वन मेटल ऑक्साइड, भाई मेटल ऑक्साइड बेसिक क्यों होते हैं, हमारा ये क्वेश्चन था। जब मेटल ऑक्साइड पानी से रिएक्ट करते हैं तो ये मेटल हाइड्रोक्साइड बनाते हैं, ये मेटल के हाइड्रोक्साइड बनाते हैं। और आपको मैंने पढ़ाया था कि जो भी पानी में OH निगेटिव आयन देता है उसका नेचर बेसिक होता है। तो हमारा आंसर होगा when metal oxide reacts with water then it forms metal hydroxide which are basic in nature. यही कारण है कि metal oxides are basic in nature. तो अगर हम इसका आंसर लिखें तो हम इसका आंसर लिख सकते हैं कि व्हेन, बहुत ध्यान से देखिएगा, metal oxide reacts with water, जब ये पानी से रिएक्ट करते हैं देन इट फॉर्म्स, तो बच्चों ये क्या बनाते हैं, then it forms metal hydroxide. आप देख सकते हैं रिएक्शन मैंने इसीलिए पहले लिख दिया, then it forms metal hydroxide, जिसका नेचर क्या होता है बोलो, which is, which is basic in, जिनका नेचर क्या होता है, which is basic in nature, जिनका नेचर बेसिक होता है। देयरफॉर, इसलिए हम ये कह सकते हैं therefore metal oxides are, metal oxides are basic in nature. इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जो मेटल ऑक्साइड होता है इनका जो नेचर होता है वो बेसिक होता है। चलिए मैं अगर एक और एग्जांपल दूं, ये तो एग्जांपल्स हैं, एक एग्जांपल तो मैंने नीचे लिख ही दिया आपको। चलिए मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूं। मैं ले लेता हूं मैग्नीशियम ऑक्साइड, MgO। क्या है ये? सॉलिड है। चलिए स्टेट बाद में लिखूंगा। मैं इसकी पानी से रिएक्शन करवा देता हूं। तो जब मैग्नीशियम ऑक्साइड की पानी से रिएक्शन होती है तो ये बनाता है MgOH whole twice. OH whole twice क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पर जो मैग्नीशियम ऑक्साइड है, मैग्नीशियम मेटल है, इसकी वैलेंसी दो होती है। फिजिकल स्टेट लिख दें, ये सॉलिड है, ये लिक्विड है, इसकी स्टेट एक्वस हो जाएगी। रिएक्शन ऑलरेडी बैलेंस है। यहाँ पर हम कौन सा ऑक्साइड लिखेंगे? मेटल ऑक्साइड। यहाँ पर जो हम ऑक्साइड लिखेंगे, हम लिखेंगे मैग्नीशियम ऑक्साइड, है ना, या मेटल ऑक्साइड है। इसका नाम क्या लिखेंगे? वाटर लिखेंगे। इसका नाम क्या लिखेंगे बताइए? इसका नाम लिखेंगे मैग्नीशियम, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो फिर से समझिए बच्चों, हमारा आंसर क्या होगा? कोई भी मेटल का जो ऑक्साइड होता है, मेटल ऑक्साइड जो होते हैं उसका नेचर बेसिक क्यों होता है? तो हमारा आंसर होगा when metal oxide reacts with water then it forms metal hydroxide. ये मेटल हाइड्रोक्साइड बनाते हैं जिसका नेचर क्या होता है? Which is basic in nature. यही कारण है बच्चों कि metal oxides are basic in nature. ये दो एग्जाम्पल है। मैग्नीशियम ऑक्साइड की पानी से रिएक्शन हुई तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनाया, इसका नेचर बेसिक होता है। सोडियम ऑक्साइड की पानी से रिएक्शन हुई तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाया, इसका नेचर भी बेसिक होता है।
बच्चों हमारा अगला क्वेश्चन है, हमारा अगला क्वेश्चन है, this is our next question, why sodium and potassium metals are kept in kerosene oil? Why sodium and, why sodium and potassium metals and potassium metals are kept in, are kept in kerosene oil, kerosene oil. भाई क्या कारण है कि सोडियम और पोटेशियम मेटल को हम मिट्टी के तेल में रखते हैं? देखो बच्चों, जैसा कि आपने मालूम है, मैंने आपको रिएक्टिविटी सीरीज पढ़ाया था और मैंने आपको बताया था कि रिएक्टिविटी सीरीज में सोडियम और पोटेशियम मेटल सबसे ऊपर रखे गए हैं। इन मेटल की खास बात क्या है, ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करके ऑक्साइड बनाते हैं, पानी से रिएक्ट करके हाइड्रोक्साइड बनाते हैं, CO2 से रिएक्ट करके कार्बोनेट बनाते हैं, है ना। तो देखिए, अगर मान लीजिए यहाँ पे मैं शॉर्ट में आपको लिख दूं, ये सोडियम मेटल है, है ना, सोडियम मेटल है। अगर सोडियम मेटल ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो ये बनाएगा सोडियम ऑक्साइड। ये सोडियम ऑक्साइड अगर मान लीजिए पानी से रिएक्ट करेगा तो बनाएगा सोडियम हाइड्रोक्साइड। ये सोडियम हाइड्रोक्साइड अगर मान लीजिए CO2 से रिएक्ट करेगा तो बनाएगा Na2CO3, Na2CO3 plus H2O, है ना। हमें इसको बैलेंस करना है, यहाँ 4 आएगा, यहाँ 2 आएगा, इक्वेशन बैलेंस है। ये इक्वेशन अपने आप बैलेंस है, यहाँ 2 आएगा, यहाँ 2 आएगा, ये रिएक्शन अपने आप बैलेंस है, है ना। तो देखिए सोडियम की खास बात देख रहे हैं आप, ये सोडियम ऑक्सीजन से रिएक्ट कर रहा है और बना रहा है सोडियम ऑक्साइड, सोडियम ऑक्साइड। यही सोडियम अगले स्टेप में पानी से रिएक्ट कर रहा है और बना रहा है सोडियम हाइड्रोक्साइड। यही सोडियम CO2 से रिएक्ट कर रहा है और बना रहा है सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट। ये सोडियम कार्बोनेट है, ये सोडियम हाइड्रोक्साइड है, ये सोडियम ऑक्साइड है। देखिए मैंने तो यहाँ रिएक्शन लिख दी, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप अपने आंसर में ये तीनों रिएक्शनें लिखें। सोडियम ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है, सोडियम ऑक्साइड बनाता है। सोडियम ऑक्साइड सोडियम का ही पार्ट है, पानी से रिएक्ट करके सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड भी सोडियम का ही रूप है, ये CO2 से रिएक्ट करके सोडियम कार्बोनेट बनाता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम सोडियम के टुकड़े को खुला रखेंगे तो वो कुछ भी बना लेगा, हवा से रिएक्ट करके ये बना लेगा।
मॉइस्चर है ना, H2O को हम नमी भी ले सकते हैं, मॉइस्चर भी ले सकते हैं। मॉइस्चर का मतलब होता है H2O, कार्बन डाइऑक्साइड भी ले सकते हैं। तो इसको जो भी मिलेगा वो उससे रिएक्ट कर जाता है। अब क्या करें भाई, ये किसी से रिएक्ट ना करे इसलिए हम सोडियम और पोटेशियम को खुला नहीं छोड़ते, हम इसको खुला नहीं छोड़ते। सोडियम है पोटेशियम मेटल लेते हैं और इस मेटल को हम क्या करते हैं, मिट्टी के तेल के अंदर डाल देते हैं। ये कौन सा ऑयल है? केरोसिन, केरोसिन ऑयल में डाल देते हैं। जिससे क्या होता है, ये जो मेटल है, ये जो तुम्हारा मेटल है, चाहे वो सोडियम हो चाहे वो पोटेशियम हो, कोई भी मेटल हो, ये हवा से रिएक्ट नहीं कर पाता, मॉइस्चर यानी नमी से रिएक्ट नहीं कर पाता और CO2 से रिएक्ट नहीं कर पाता। तो इसकी रिएक्टिविटी को कम करने के लिए या इसको रिएक्शन से बचाने के लिए it is kept in kerosene oil. तो अगर हमें इसका आंसर लिखना हो बच्चों, तो हम इसका आंसर क्या लिखते हैं, Na, Na मतलब सोडियम है ना, एंड पोटेशियम एंड K, K मतलब potassium, are most reactive metals, are most है ना, बहुत ज़्यादा रिएक्टिव METALS होते हैं, आर मोस्ट रिएक्टिव METALS है ना। दे रिएक्ट विथ ऑक्सीजन, देखिए रिएक्शन दिख रही है, ये दोनों oxygen to form oxide, oxide बना लेते हैं। They react with water to form hydroxide, they react with CO2 to form carbonate. तो हम ये लिख सकते हैं दे, दे मतलब सोडियम या पोटेशियम रिएक्ट्स विथ, है ना, तीनों लिख दो, रिएक्ट्स विथ ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करते हैं, किससे रिएक्ट करते हैं बच्चों, ऑक्सीजन से रिएक्ट करते हैं, क्या बनाते हैं, टू फॉर्म ऑक्साइड, ये ऑक्साइड बनाते हैं, कॉमा रिएक्ट विथ वाटर या मॉइस्चर, रिएक्ट्स विथ मॉइस्चर, है ना, मॉइस्चर मतलब क्या, वाटर, क्या बनाएँगे, to form hydroxide, to form, देखिए मैंने लिखा है hydroxide, to form hydroxide, comma reacts with CO2 to form carbonate, reacts with CO2 to form carbonates. Therefore, it is kept in kerosene oil to prevent these reactions. इसलिए इन रिएक्शन से इनको बचाने के लिए इन METALS को मिट्टी के तेल में रखा जाता है। Therefore, therefore to prevent its chemical reaction, to prevent its chemical reaction, इसकी chemical रिएक्शन को रोकने के लिए किस किस से, with oxygen comma water and CO2, and, and CO2, it is kept in, it is, it is kept in kerosene oil, It is kept in, बोलो बच्चों, केरोसिन ऑयल। समझ में आ गया? आप चाहें तो पेपर में रिएक्शन लिख दें और लिखना ज़रूरी नहीं है। तो बच्चों मैंने क्या बताया, सोडियम और पोटेशियम जो मेटल होते हैं वो बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। ये ऑक्सीजन से रिएक्शन करके ऑक्साइड बना सकते हैं, वाटर से रिएक्शन करके हाइड्रोक्साइड बना सकते हैं, CO2 से रिएक्शन करके कार्बोनेट बना सकते हैं। इन रिएक्शन से बचाने के लिए हम इसको मिट्टी के तेल के अंदर डालकर रख सकते हैं। वही मैंने आपको लिखवाया है, sodium and potassium are the most reactive metals. Sodium and, ये थोड़ा सा ये लग गया, sodium and potassium are the most reactive metals. They react with oxygen to form oxide, reacts with moisture to form hydroxide, reacts with CO2 to form carbonates. Therefore, to prevent its chemical reaction, इसकी chemical reaction को रोकने के लिए it is kept in kerosene oil, हम इसे मिट्टी के तेल में रखते हैं। Is it clear बच्चों? चलिए इसको पॉज करिए और इसे नोट करिए। It is one of the important questions of your syllabus. Pause करिएगा और इसे नोट करिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार ये हमारे पेपर में पूछा गया है। What are amphoteric oxides? Amphoteric oxides हम किसे कहते हैं, है ना। हमारा अगला क्वेश्चन है बच्चों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पेपर में आया है। What are ampho, amphoteric, amphoteric oxides? हम एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स किसे कहते हैं? गिव एग्जाम्पल्स, आप इसे एग्जाम्पल देकर समझाइए, ठीक है। एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स क्या होते हैं, है ना, आप इसे एग्जाम्पल देकर समझाइए। देखो बच्चों, अभी मैंने आपको एक चीज़ बताया, मेरा पिछला वाला क्वेश्चन यही था, दो क्वेश्चन पहले वाला, कि जो मेटल ऑक्साइड्स होते हैं उनका नेचर बेसिक होता है। क्यों होता है? क्योंकि वो पानी से रिएक्ट करते हैं और पानी से रिएक्ट करने के बाद बेस बनाते हैं, ठीक। हमारा क्वेश्चन ये है कि एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स किसे कहते हैं? बच्चों कुछ मेटल ऑक्साइड जैसे कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड, जैसे कि जिंक ऑक्साइड, एल्यूमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड, ये दो ही हैं। ये मेटल के ऐसे ऑक्साइड्स होते हैं जो एसिडिक नेचर भी शो करते हैं और बेसिक नेचर भी शो करते हैं। तो वो मेटल ऑक्साइड जो दोनों नेचर शो करते हैं उसे हम एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स कहते हैं।
तो हम इसे लिख सकते हैं बच्चों, हम इसका आंसर क्या लिख सकते हैं? Those metal oxides, those, those metal oxides which shows, which shows acidic nature, ये ध्यान रखना दोनों नेचर शो करते हैं, which shows acidic nature as well as basic nature, as well as, as well as basic nature are called, are called amphoteric oxides, are called amphoteric, बोलो एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स। याद हो गया? तो those metal oxides, ऐसे मेटल ऑक्साइड्स जो एसिडिक नेचर भी शो करते हैं, बेसिक नेचर भी शो करते हैं, हम उन्हें एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स कहते हैं। एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स क्या करते हैं? एसिड से भी रिएक्ट करते हैं, बेस से भी रिएक्ट करते हैं और क्या बनाते हैं? Salt and water. तो हम ये लिख सकते हैं amphoteric oxides, amphoteric oxides reacts with acids और base, reacts with acid और base to form salt and water, to form salt and water. अगर कोई हमसे पूछे कि तिवारी सर इसका एग्जाम्पल लिखिए, कौन-कौन से मेटल के ऑक्साइड्स हैं जो एम्फोटेरिक होते हैं, तो हम एग्जाम्पल लिख सकते हैं। नंबर वन एल्यूमिनियम ऑक्साइड, एल्यू, एल्यूमिनियम ऑक्साइड है ना, एल्यूमिनियम ऑक्साइड, इसका फार्मूला होता है ए एल टू ओ थ्री। इस एल्यूमिनियम ऑक्साइड का नेचर क्या होता है? एम्फोटेरिक होता है। एम्फोटेरिक का मतलब ये एसिड, एसिडिक नेचर भी शो करता है, बेसिक नेचर भी शो करता है। दूसरा एग्जाम्पल जिंक ऑक्साइड, दूसरा एग्जाम्पल जिंक ऑक्साइड, फार्मूला क्या होगा? Z N O. Zinc oxide भी एसिडिक नेचर भी शो करता है और बोलिए बेसिक नेचर भी शो करता है। क्लियर? अच्छा, तो अगर आपके पेपर में क्वेश्चन आए कि भाई व्हाट आर एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स, किसे हम एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स बोलेंगे, तो आप बोलेंगे ऐसे metal oxides which show acidic nature as well as basic nature are called as amphoteric oxides. ये एसिड से भी रिएक्ट कर सकते हैं, बेस से भी रिएक्ट कर सकते हैं और क्या बनाते हैं? Salt and water. Example aluminium oxide ले सकते हो, एग्जाम्पल जिंक ऑक्साइड ले सकते हो। फिर बच्चों एक मन में क्वेरी आती है कि तिवारी सर कैसे, ये कैसे एसिड से भी रिएक्ट कर लेंगे, बेस से भी रिएक्ट कर लेंगे, कैसे सॉल्ट एंड वाटर बनाएँगे? तो देखिए मैं आपके सामने इसके एग्जाम्पल को इलिस्ट्रेट करके बताता हूँ। क्या करके बताता हूँ बच्चों? इलिस्ट्रेट करके बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। चलिए पहले हम देखें कि भाई एल्यूमिनियम ऑक्साइड एम्फोटेरिक क्यों हुआ। चलिए ना पहले वाले का देखते हैं। यहां पर हम बात करते हैं एल्यूमिनियम ऑक्साइड्स।
है ना, इसके बारे में हम थोड़ा डिटेल में देखते हैं कि ये कैसे बेसिक नेचर शो करता है और कैसे एसिडिक नेचर शो करता है। चलिए, हमने लिखा एल्यूमिनियम ऑक्साइड A L two O three. पहले हम इसकी रिएक्शन एसिड से करवाते हैं, एच सी एल से करवाते हैं। किससे करवाते हैं? एच सी एल से करवाते हैं। तो जब हम इसकी एच सी एल से रिएक्शन करवाएंगे बच्चों तो ये बनाएगा A L C L three plus H two, ये कंपाउंड बनाएगा। इसका नाम क्या है बोलिए? एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम ऑक्साइड। बच्चों ये किससे रिएक्ट कर रहा है? ये रिएक्ट कर रहा है हाइड्रोक्लोरिक एसिड से। हाइड्रोक्लोरिक एसिड से क्या बना रहा है? ये बना रहा है एल्यूमिनियम क्लोराइड, एल्यूमिनियम क्लोराइड यानी सॉल्ट, और ये बना रहा है वाटर। चलिए हम इसकी फिजिकल स्टेट देखें पहले, है ना, हम इसकी क्या लिखें? फिजिकल स्टेट लिखते हैं। चलिए भाई, एल्यूमिनियम ऑक्साइड सॉलिड है, एच सी एल एक्वस है, A L C L three ये भी एक्वस है, और वाटर ये लिक्विड फॉर्म में है। क्लियर? अच्छा, अब आप ये जो है ये सॉल्ट है, एल्यूमिनियम क्लोराइड सॉल्ट है। तिवारी सर कैसे पता चला आपको सॉल्ट है? हमें ऐसे पता चला, एक मेटल है एक नॉन मेटल है, ठीक। अच्छा, अब आप मुझे बताओ यहां पर जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड है ये किससे रिएक्ट कर रहा है? बताइए तिवारी सर, ये एसिड से रिएक्ट कर रहा है, एसिड से। तो अगर एसिड से रिएक्ट कर रहा है तो ये कौन सा नेचर शो करेगा? ये शो करेगा बेसिक नेचर। तो इस वाले रिएक्शन में जो हमने एल्यूमिनियम ऑक्साइड की पहली रिएक्शन बताई है आपको, रिएक्शन नंबर वन, इसमें aluminium oxide basic nature show कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि ये एसिड से रिएक्ट करके सॉल्ट और वाटर बना रहा है। चलिए अब एल्यूमिनियम ऑक्साइड की एक और रिएक्शन देखें जिसमें ये बेस से रिएक्ट करेगा। ठीक है, तैयार है ना? बिल्कुल। ये हमने लिखा A L two O three, base से रिएक्ट कर रहा है। चलो हमने भाई एन ए ओ एच ले लिया, एन ओ एच बेस है। अब क्या बनाता है? ये बनाता है सोडियम एल्यूमिनेट, है ना। एक तो बनाएगा सॉल्ट और वाटर। अब बच्चों का यहाँ कंफ्यूजन होता है कि तिवारी सर ये रिएक्शन तो हमें याद हो जाती है आसानी से, चलो भाई के एल सी एल थ्री, ये याद नहीं होती। देखिए सबसे पहले आप यहाँ पर एक सोडियम लिखिए, ये वाला मेटल लिखिए, फिर दूसरा वाला मेटल लिखिए और ओ टू जोड़ दीजिए। कैसे पता चलेगा ओ टू? एक ऑक्सीजन सोडियम के हिस्से का, एक ऑक्सीजन एल्यूमिनियम के हिस्से का। तो क्या हो गया बोलो? N A L O two. चलिए बैलेंस करते हैं। यहां पर एल्यूमिनियम कितना है? दो, दो एल्यूमिनियम है, तो यहां पर कितना लगा दें? यहां दो लगा दें। सोडियम कितना हो गया? दो, दो लगा दिया। सोडियम कितना हो गया? दो, यहां दो लगा दिया। बाकी पूरी इक्वेशन बैलेंस है। चलिए नाम लिखते हैं, नाम लिखते हैं भाई इसका। इसका नाम सबको मालूम है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड, एल्यूमिनियम, हाँ जी एल्यूमिनियम ऑक्साइड। इसका नाम क्या है? सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या है ये? बेस।
इसका नाम क्या है? सोडियम एल्यूमिनेट, सोडियम एल्यूमिनेट, ये बन गया वाटर। सोडियम एल्यूमिनेट क्या कहलाता है? सॉल्ट। बच्चों सोडियम एल्यूमिनेट क्या कहलाएगा? Sodium aluminate is called as, it is called as salt. तो बच्चों यहाँ पर जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड ने रिएक्ट किया वो किससे रिएक्ट कर रहा है? बेस से रिएक्ट कर रहा है। अगर बेस से रिएक्ट कर रहा है तो यहाँ पर इसका नेचर क्या होगा? एसिडिक नेचर होगा। बना क्या रहा है? सॉल्ट और वाटर बना रहा है। तो देखिए एल्यूमिनियम ऑक्साइड भी इसका एग्जाम्पल है, एम्फोटेरिक है, ये एसिडिक नेचर भी शो करता है, बेसिक नेचर भी शो करता है और सॉल्ट और वाटर बनाता है। जिंक ऑक्साइड भी एम्फोटेरिक ऑक्साइड है क्योंकि एसिडिक नेचर भी शो करता है, बेसिक नेचर भी शो करता है, सॉल्ट और वाटर बनाता है। कैसे बनाता है ये बताने के लिए मैंने आपको एक एग्जाम्पल एल्यूमिनियम ऑक्साइड का दिया कि भाई एल्यूमिनियम ऑक्साइड है, अगर हम एसिड से रिएक्शन करवा दें तो सॉल्ट और वाटर बनाएगा। तो अगर ये एसिड से रिएक्शन कर रहा है तो ये बेसिक नेचर शो करेगा। दूसरी तरफ एल्यूमिनियम ऑक्साइड की अगर हम बेस से रिएक्शन करवा दें तो ये सोडियम एल्यूमिनेट और वाटर बनाएगा, सॉल्ट और वाटर बना रहा है, चूंकि ये बेस से रिएक्ट कर रहा है तो एसिडिक नेचर शो कर रहा है। तो बच्चों ये जो क्वेश्चन है this is one of the very important questions of your NCERT notebook. बच्चों एक क्वेश्चन है जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मेरे हिसाब से आप सब लोग जानते हैं कि what happens when, क्या होता है जब, what happens when, when metals react with acid, when metals react with acid, मेरे हिसाब से सारे बच्चे जानते हैं। And write down its reaction, write down its reaction. चलिए भाई कौन बताएगा? राइट डाउन इट्स रिएक्शन। बताइए भाई, जब कोई भी मेटल जब एसिड से रिएक्ट करता है तो क्या करता है? सबको मालूम है कि व्हेनेवर एनी मेटल्स, मैं आपको प्रॉपर्टी में पढ़ा चुका हूं, react with acid then it form salt and water, है ना। अगर हम इसका आंसर लिखें तो हम इसका आंसर लिख सकते हैं बच्चों कि व्हेन, व्हेन मेटल्स, जो मेटल्स हैं रिएक्ट विथ एसिड्स, जब वो एसिड से रिएक्ट करते हैं then they form, then they form salt, salt and hydrogen gas is released. कौन सी गैस निकलती है बच्चों बताओ? And hydrogen gas is released. हमेशा ध्यान रखना, सॉल्ट तो बनेगा ही बनेगा और हमेशा हाइड्रोजन गैस निकलेगी। कैसे? चलिए एग्जांपल लिखते हैं। सोडियम मेटल लिया, HCl से रिएक्ट करवा रहे हैं, क्या बनाएगा? NaCl salt बनाएगा, हाइड्रोजन गैस निकलेगी। बैलेंस करें। चलिए भाई इसका नाम बोलिए, कौन सा मेटल है?
यह है सोडियम मेटल, किस एसिड से रिएक्ट कर रहा है? तिवारी सर हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रिएक्ट कर रहा है। कौन सा सॉल्ट बना रहा है भाई बताइए? सोडियम क्लोराइड सॉल्ट बना रहा है। और कौन सी गैस निकल रही है? हाइड्रोजन गैस निकल रही है ना, ये तो सबको मालूम है। चलिए बैलेंस कर लें, दो हाइड्रोजन है, दो लगा दिया, सी एल दो हो गया, दो लगा दिया, सोडियम दो हो गया, दो लगा दिया। कौन सी गैस निकल रही है? हाइड्रोजन गैस। साथ में क्या बन रहा है? सॉल्ट। सॉल्ट क्यों बन रहा है? क्योंकि ये मेटल है और ये नॉन मेटल है। तो कभी भी कोई कंपाउंड जो मेटल और नॉन मेटल से बनेगा हम उसे क्या बोलेंगे बच्चों? सॉल्ट बोलेंगे। कोई प्रॉब्लम? चलिए अब देखते हैं। इसका मतलब जब कोई भी मेटल किसी भी एसिड से रिएक्ट करता है तो सॉल्ट बनाता है और हाइड्रोजन गैस लिबरेट होती है। चलिए ठीक है, अच्छा, चाहे वो सोडियम हो, चाहे वो मैग्नीशियम हो, चाहे वो सल्फ्यूरिक एसिड हो। लेकिन बच्चों एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि whenever any metal reacts with nitrous acid then it does not produce hydrogen gas, why? है ना। इसको पॉज करिए, नोट करिए और मैं आपको इसको नोट करिएगा। अगला क्वेश्चन बताने जा रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये पेपर में आया है कि वैसे तो जो हाइड्रोजन है, मेटल है, जो वो किसी भी एसिड से रिएक्ट करता है तो हाइड्रोजन गैस निकलती है, लेकिन क्वेश्चन ये है कि when metal reacts with, reacts with nitric acid, ये देखना बच्चों कौन से एसिड की बात कर रही है, ये नाइट्रिक एसिड की बात कर रहे हैं। नाइट्रिक एसिड का फार्मूला होता है H N O three, then, then hydrogen gas is not released, then hydrogen gas is not produced, hydrogen gas is not produced. Explain why. भाई ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है कि जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रिएक्ट करेगा तो हाइड्रोजन गैस देगा, सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्ट करेगा भाई तो भी हाइड्रोजन गैस देगा, लेकिन अगर वो नाइट्रिक एसिड से रिएक्ट कर रहा है तब हाइड्रोजन गैस नहीं दे रहा। भाई ऐसी कौन सी बात आ रही है इसके साथ? तो देखिए इसके साथ क्या बात आ रही है, ध्यान दीजिएगा कि जो बच्चों नाइट्रिक एसिड होता है वो बहुत स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मतलब ये ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है, ठीक है। अच्छा, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है। अगर कोई मेटल, मान लीजिए कोई भी मेटल, मैं जनरल क्वेश्चन लिख रहा हूं, मान लीजिए कोई मेटल है, वो मेटल किससे रिएक्ट कर रहा है? नाइट्रिक एसिड से रिएक्ट कर रहा है, बिल्कुल सही। रिएक्ट करके क्या बनाएगा? सॉल्ट बनाएगा, और कौन सी गैस देगा? हाइड्रोजन गैस देगा, यही करेगा। लेकिन क्या है, ये जो नाइट्रिक एसिड होता है ना, ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है।
ये नाइट्रिक एसिड क्या करता है? ऑक्सीजन देता है। क्या देता है? ये नाइट्रिक एसिड जो है प्रोड्यूसेस ऑक्सीजन, प्रोड्यूसेस ऑक्सीजन। क्यों? क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। ये ऑक्सीजन क्या करती है? इस हाइड्रोजन से रिएक्ट कर लेती है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन से रिएक्ट कर लेती है और रिएक्ट करके क्या बना देती है? पानी बना देती है। यही कारण है कि अगर कोई मेटल, अगर कोई मेटल, अगर कोई मेटल नाइट्रिक एसिड से रिएक्ट करता है तो वो हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस नहीं करता। फिर से सुनिए, मेटल नॉर्मली किसी भी एसिड से रिएक्ट करते हैं तो वो सॉल्ट बनाते हैं और हाइड्रोजन गैस देते हैं। यहाँ भी वही हो रहा है, मेटल है, नाइट्रिक एसिड से रिएक्ट कर रहा है, सॉल्ट बना रहा है, हाइड्रोजन गैस दे रहा है। लेकिन ये जो नाइट्रिक एसिड है ये है स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। मैं यहाँ लिख देता हूँ स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो क्या करती है? ये ऑक्सीजन देती है और ये ऑक्सीजन क्या करता है? हाइड्रोजन से रिएक्ट करके उसको पानी में कन्वर्ट कर देता है। इसलिए यहाँ पर हाइड्रोजन गैस रिलीज नहीं होती है ना। तो इसका कोई आंसर अगर हमें बोले लिखने को तो हम ये लिख सकते हैं कि nitric acid act as strong oxidising agent. समझिएगा बात को, मैं लिख रहा हूं answer, nitric acid acts as strong oxidising agent, strong, strong oxidising agent. Nitric acid जो है वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करती है। It reacts with metal, it reacts with metal to form, to form salt and hydrogen gas, to form salt and कौन सी गैस बनाते हैं बोलो? Hydrogen gas, which reacts with oxygen, which भाई बन तो रही है हाइड्रोजन गैस, लेकिन हो क्या रहा है कि which reacts with oxygen, which reacts with oxygen provided by, किसने दिया बताओ? Provided by nitric acid, provided by nitric acid to form water, to form water. Therefore यही कारण है कि H2 gas is not produced, is not produced. यही कारण है बच्चों कि इस रिएक्शन के अंदर हाइड्रोजन गैस जो होती है वो प्रोड्यूस नहीं होती। समझ में आ गया? नाइट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है बच्चों कि nitric acid act as strong oxidising agent. वो क्या दे रही है? ऑक्सीजन दे रही है, ऑक्सीजन प्रोवाइड कर रही है। वो हाइड्रोजन रिएक्ट करता है और क्या बनाता है? वाटर बना देता है। इसलिए नाइट्रिक एसिड जो है वो प्रोड्यूस, हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस नहीं करता।
Note down in your copy बच्चों। बच्चों ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन ये है, a solution of copper sulphate, है ना, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन है, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन है, was kept in an iron pot. ये कहाँ रखा गया है? ये लोहे के बर्तन में रखा गया है। कुछ दिन बाद ऐसा पाया जाता है कि इसके अंदर <coughs> सॉरी नंबर ऑफ होल्स हो जाते हैं, है ना। Iron pot was found to have number of holes. इसके अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे छेद हो जाते हैं। आपको इसकी रिएक्शन लिखना है और आपको रिएक्टिविटी टर्म्स के फॉर्म में भी इसे बताना है। चलिए सबसे पहले तो हम इसकी रिएक्शन लिखते हैं, आंसर तो बाद में लिखेंगे। चलिए रिएक्शन लिखते हैं। एफ ई आयरन पॉट है, है ना, एफ ई, यहाँ पे मैं पहले आपको रिएक्शन लिख रहा हूं, F E plus C U S O four, copper sulphate है, ठीक है। अगर आप एक्टिविटी सीरीज देखें तो बच्चों आयरन ऊपर है और नीचे कॉपर है, तो दोनों में ज़्यादा रिएक्टिव कौन होगा? आयरन होगा। आपने पढ़ा एक्टिविटी सीरीज में जो ऊपर होता है वो ज़्यादा रिएक्टिव होता है, नीचे कम होता है। तो आयरन जो है वो कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है, तो आयरन क्या करेगा? कॉपर सल्फेट से कॉपर को हटा देगा, तो क्या बना लेगा बोलिए? F E S O four plus copper. ये कौन सा मेटल है बताइए? आयरन मेटल है। ये कौन सा सॉल्यूशन है? ये सॉल्यूशन है कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन है। ये क्या है? इसका नाम है आयरन सल्फेट और इसका नाम क्या है? इसका नाम है कॉपर। बच्चों मैंने आपको एक चीज बहुत इंटरेस्टिंग बताई थी, क्या बताया था आपको याद है? कि अगर हम कोई भी चीज को सिंगल लिखते हैं इसका मतलब उसकी स्टेट सॉलिड होती है। सॉल्यूशन में मिला रहे हैं एक्वस, ये भी सॉल्यूशन बन रहा है एक्वस, ये सिंगल है तो सॉलिड हो जाएगा। अगर बच्चों हम इसका सॉल्यूशन देखें तो कॉपर सल्फेट का जो सॉल्यूशन, क्योंकि ये तो, ये तो सॉलिड है, इसका सॉल्यूशन दिखेगा ही नहीं, कॉपर ये भी सॉलिड है, सॉल्यूशन एक्वस का दिखेगा। तो इसका जो सॉल्यूशन होता है बच्चों वो ब्लू कलर का सॉल्यूशन होता है, blue colour solution, blue colour solution, और इसका जो सॉल्यूशन होगा वो ग्रीनिश कलर सॉल्यूशन होगा, greenish colour solution, greenish colour solution. ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जो आयरन था वो कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव था। कैसे पता चला कि भाई आयरन कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है? आयरन कॉपर के ऊपर रखा है रिएक्टिविटी सीरीज में। कोई दिक्कत? चलिए आगे बढ़ते हैं जी। अब छेद क्यों हो जाते हैं? देखिए छेद क्यों हो जाते हैं वो समझिए। ये बर्तन था, इस बर्तन में आपने, बहुत ध्यान से देखिएगा, यहाँ मैं दिखा रहा हूँ, इस बर्तन में आपने क्या किया, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन भरा, C U S O four solution आपने इसके अंदर भर दिया। ये जो बर्तन बना हुआ है, ये बर्तन किसका बना है? ये बर्तन बना है आयरन का, ये बर्तन एफ ई का बना है, आयरन का बना है। अब जब आयरन, आयरन ज़्यादा रिएक्टिव है, कॉपर कम रिएक्टिव है, तो यहाँ से जो आयरन के पार्टिकल होंगे ये निकल निकल के, निकल निकल के कॉपर सल्फेट के कॉपर को हटाएँगे। तो जहां जहां से ये आयरन के पार्टिकल निकलेंगे वहां वहां कुछ दिनों बाद, तुरंत नहीं, कुछ दिनों बाद छोटे छोटे छेद हो जाते हैं और ये सॉल्यूशन नीचे गिरने लगता है। ठीक है, तो हम ये लिख सकते हैं दोनों में ज़्यादा रिएक्टिव कौन है, आयरन है। फ्रॉम रिएक्टिविटी सीरीज, हमने रिएक्टिविटी सीरीज से पता लगाया कि Fe is, Fe is more reactive, Fe is, चलो रेड से लिख दें, more reactive than, than copper, है ना। कहां से पता लगाया ये हमने, बोलो, ये हमने पता लगाया रिएक्टिविटी सीरीज से, क्योंकि इन्होंने लिखा explain the reaction in terms of reactivity. तो from reactivity series Fe is more reactive than copper, therefore, therefore iron, ये जो आयरन है डिस्प्लेस करता है, displaces copper from, from copper sulphate, copper को कॉपर सल्फेट से हटाता है, and form, and form greenish solution of, greenish, greenish solution of FeSO4। और फेरस सल्फेट का कौन सा सॉल्यूशन बनाता है बताइए बच्चों? फेरस सल्फेट का ये ग्रीनिश सॉल्यूशन बनाता है। Is it clear? अब इसका मतलब कौन सी रिएक्शन हो रही है? डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रही है, ये हट रहा है, इसकी जगह पे आ रहा है। In this displacement reaction, in this displacement reaction, reaction ये जो आयरन है, ये आयरन कहां से निकल रहा है? आयरन पॉट से निकल रहा है। Iron is taken away, iron is taken away, taken away मतलब ये लोहा जो है इसमें से निकल निकल के सॉल्यूशन में जाता है। Iron is taken away from, from iron pot, iron pot due to which, जिसके कारण कुछ दिनों बाद, ड्यू टू विच आफ्टर, यहां पे देखिए लिखा हुआ है after few days, after few days number of holes are formed, Number of, number of holes are formed in iron vessel, number of holes are formed in an iron pot, in an iron pot. तो बच्चों ये आपका आंसर हो गया। ठीक, फिर से देखिए, F E C S O four से रिएक्ट कर रहा है, बना रहा है F E S O four copper, displacement reaction हो रही है। डिस्प्लेस क्यों कर रहा है तिवारी सर, वहाँ देखिए, क्योंकि आयरन जो है वो कॉपर के ऊपर है रिएक्टिविटी सीरीज में, बिल्कुल सही। अब जब ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रही है और आयरन कॉपर सल्फेट को डिस्प्लेस कर रहा है, तो इसका मतलब आयरन ये, ये जो बर्तन है इस बर्तन से ऊपर जा रहा है, तो जगह जगह छोटे छोटे होल्स हो रहे हैं। तो हमारा पहले तो हम रिएक्शन लिखेंगे, कॉपर सल्फेट का ब्लू कलर होता है, लेकिन जब ये पूरी रिएक्शन हो जाएगी कुछ दिनों बाद तो वो कलर का सोल्यूशन ग्रीनिश कलर हो जाएगा, क्योंकि उसके अंदर कॉपर सल्फेट नहीं होगा, अब होगा आयरन सल्फेट। तो मैंने क्वेश्चन क्या लिखा है, ध्यान से देखिए। फ्रॉम रिएक्टिविटी सीरीज हमें ये मालूम है कि iron is more reactive than copper, बिल्कुल सही भाई। देयरफॉर, तो इसलिए होगा क्या, iron metal displaces copper from copper sulphate to form greenish solution of ferrous sulphate. In this displacement reaction iron is taken away from iron pot, iron pot से वो निकलेंगे, जब वो आयरन पॉट से धीरे धीरे हटेगा तो क्या होगा, after few days number of holes are formed in an iron pot, है ना। बहुत ही क्लियर कट आंसर है बच्चों, you can note down in your copy. बच्चों हमारा अगला क्वेश्चन है, why non metal oxide, why non metal, देखिए मेटल के ऑक्साइड्स तो एसिडिक नेचर के होते हैं, why non metal, why non metal oxides are, oxides हैं, इसको स्पेलिंग सही लिख लीजिएगा, why non metal, why non metal oxides are acidic in nature, acidic in nature, and how will you confirm it, and how will you, how will you confirm it. देखो बच्चों, एसिडिक नेचर और बेसिक नेचर को कंफर्म करने के लिए तो मैंने आपको बताया हुआ है कि अगर हम ब्लू लिटमस लें और एसिड में डालें तो acid turns blue litmus to red. Acid क्या करता है, ब्लू लिटमस पेपर को रेड में कन्वर्ट कर देता है। बेस क्या करता है, लाल कलर के लिटमस पेपर को एसिड में, आ, ब्लू में कन्वर्ट कर देगा। याद करने का तरीका मैंने बताया था आपको, एसिड की स्पेलिंग ए से शुरू होती है, ए के बाद बी आता है, तो acid turns blue litmus to red, इसका उल्टा बेस। चलिए मेरा क्वेश्चन ये है बच्चों कि जो नॉन मेटल के ऑक्साइड्स होते हैं इनका नेचर एसिडिक क्यों होता है और आप कैसे इसको कंफर्म करोगे कि उसका नेचर एसिडिक है। चलिए <coughs> सॉरी, सबसे पहले बच्चों मैं आपको इसकी रिएक्शन लिख के बताता हूं, बहुत ध्यान से। सी, सी क्या है बच्चों बताओ? ये कार्बन है। कार्बन क्या है बोलो? ये नॉन मेटल है। कार्बन क्या है? एक नॉन मेटल है। ये रिएक्ट कर रहा है ऑक्सीजन से। किससे रिएक्ट कर रहा है? ऑक्सीजन से। और क्या बना रहा है? CO2। CO2 कहलाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है बच्चों, हम कार्बन डाइऑक्साइड को नॉन मेटल ऑक्साइड भी बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हो Tiwari sir, non metal oxide है ना। यहां पर ये नॉन मेटल था, नॉन मेटल की ऑक्सीजन से एक रिएक्शन हुई तो ये नॉन मेटल का ऑक्साइड बन गया। मेरा प्रश्न ये है कि नॉन मेटल का जो ऑक्साइड्स होता है इसका नेचर एसिडिक क्यों होता है? उसका रीजन ये है कि ये जो नॉन मेटल के ऑक्साइड्स होते हैं जब ये पानी से रिएक्ट करते हैं तो ये एसिड बनाते हैं। देखिए ये वही है, कार्बन डाइऑक्साइड है, नॉन मेटल ऑक्साइड है, किससे रिएक्ट कर रहा है? पानी से रिएक्ट कर रहा है और क्या बना रहा है? H two C O three. ठीक है, ये क्या नाम है इसका? कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड जो नॉन मेटल ऑक्साइड्स था, पानी से रिएक्ट कर रहा है और बना रहा है H two C O three. H two C O three का नाम होता है बच्चों कार्बोनिक एसिड। ये एसिड बना दिया इसने, एसिड बना दिया। तो नॉन मेटल के जो ऑक्साइड्स होते हैं इन्हें C O two, it reacts with water to form acid. अब कैसे पता चलेगा इसने एसिड बनाया? अगर हम इसके अंदर ब्लू लिटमस पेपर डुबोएंगे तो वो ब्लू लिटमस पेपर को रेड लिटमस पेपर में कन्वर्ट कर देगा। तो बच्चों हमारा आंसर क्या होगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा कि व्हेन, ये देखो, ये पहले मैंने नॉन मेटल की ऑक्सीजन से रिएक्शन करवाई, नॉन मेटल ऑक्साइड बनाया, फिर नॉन मेटल ऑक्साइड की पानी से रिएक्शन कराई तो एसिड बना। मेटल ऑक्साइड पानी से रिएक्ट करके बेस बनाते हैं, इसलिए उनका नेचर बेसिक होता है, और नॉन मेटल के जो ऑक्साइड्स हैं वो वाटर से रिएक्ट करके एसिड बनाते हैं, इसलिए उनका नेचर एसिडिक होता है। तो when non metal oxides, non metal oxides react with water, react with, बोलो बच्चों water, then they form, then, then they form acid. तो वो क्या बनाते हैं बच्चों? एसिड बनाते हैं। देयरफॉर, यही कारण है कि therefore non metal oxides are, non metal oxides are acidic in nature, acidic in nature. आपको दिख रहा है कार्बोनिक एसिड बना लिया, इसका नेचर एसिडिक होगा। अब आप इसको पहचानोगे किससे?
It is it it is it is tested, it converts, सीधी बात ये क्या करते हैं, it converts blue litmus paper to red, blue, blue litmus paper to red. भाई एसिडिक नेचर है ना भाई, इनका नेचर कैसा है, इनका नेचर एसिडिक है, तो अगर एसिडिक नेचर होगा तो क्या करेगा, ये जो लिटमस पेपर है ये ब्लू को रेड में कन्वर्ट कर देगा। वैसे बहुत सारे इसके एग्जाम्पल हैं, मैंने सबसे सिंपल एग्जाम्पल दिया है, कार्बन नॉन मेटल है, नॉन मेटल की ऑक्सीजन से रिएक्शन करा के सी ओ टू बना दिया, सी ओ टू की पानी से रिएक्शन करवाया और इसने कार्बोनिक एसिड बना दिया। तो अब कैसे पता चलेगा इसका नेचर एसिडिक है, अगर हम इसमें लिटमस पेपर डालेंगे तो ये ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट कर देगा। इसको नोट कर लीजिए बच्चों, पॉज।